नमस्कार साथियों, आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे राजनीति विज्ञान के सेकंड पेपर के बारे में। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। राजनीति विज्ञान के सेकंड पेपर में आपको international relation and politics के बारे में जानना होता है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध और अंतर्राष्ट्रीय जो राजनीति होती है उसके बारे में पढ़ना होता है। तो यहाँ से कैसे कैसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, खास करके डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय के पेपर लगे हुए हैं, ठीक है। और कुछ विश्वविद्यालय जैसे कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ और माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी, इन सभी विश्वविद्यालय के पेपर ऑब्जेक्टिव हो रहे हैं। तो बहुत सारे बच्चे एक प्रकार से कमेंट करते हैं कि सर जी आ, क्या आप हमारी यूनिवर्सिटी को भूल गए हैं? तो बिल्कुल भैया, मैंने आपकी यूनिवर्सिटी को भूला नहीं हूँ और हाथ जोड़ करके आपसे एक प्रकार से क्षमा प्रार्थी हूँ। लेकिन आप लोगों की एक प्रकार से सुविधा हेतु मैंने प्लेलिस्ट में ऑलरेडी पहले से ऑब्जेक्टिव मॉडल पेपर बहुत सारे दे रखे हैं, यानी objective model paper, objective question paper विभिन्न विश्वविद्यालयों के सॉल्व फॉर्म में आपको मिल जाएंगे। तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के ऑब्जेक्टिव वाले वीडियोज़ को देख लें। चूँकि ऑब्जेक्टिव का मॉडल पेपर ऑलरेडी मैं दे चुका हूँ, लेकिन लिखित का मॉडल पेपर जो है बहुत कम मात्रा में मैंने दिया था, इसीलिए लिखित वालों के लिए मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। बाकी ऑब्जेक्टिव वाला मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, तो उसको आप देख लें, वो आपके लिए ही बनाया गया था ताकि आपकी यूनिवर्सिटी की परीक्षा, मुझे पता था कि भाई उसी दौरान होंगी, इसीलिए मैंने मैंने पहले वीडियोस बना दी थी, तो वो ऑलरेडी प्लेलिस्ट में इंक्लूडेड हैं। तो आप प्लीज़ जा करके उन वीडियोज़ को देख लें, वो आपकी यूनिवर्सिटी के ही लिए बनाई गई हैं। तो इसको लेकर के आप नाराज़ ना हो कि आप हमारी यूनिवर्सिटी को भूल गए। और कुछ बच्चों के लगातार पेपर हमारे पास जो है आ रहे हैं विभिन्न विश्वविद्यालयों के, तो इस समय मुझे टाइम बिल्कुल भी नहीं मिल पा रहा है कि मैं आपके पेपर को सॉल्व करवा पाऊँ, तो उसके लिए भी माफ़ी मैं करबद्ध होकर के चाहूँगा। चूँकि इस समय बड़ा ही एक प्रकार से जो है मेहनत करनी पड़ रही है और बहुत ही ज़्यादा एक प्रकार से व्यस्तता चल रही है इस दौरान, इसलिए मैं पेपर आपके सॉल्व नहीं करवा पा रहा हूँ, तो उसके लिए आप से माफ़ी चाहूँगा। तो परेशान होने की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं है कि शुक्ला जी हमारे यूनिवर्सिटी को भूल गए हैं, बिल्कुल नहीं भूला हूँ भैया। मैं आपके लिए आपको बता दूं, आपको तो पता होगा कि मैं अभी तक आपके लिए कितना एक प्रकार से करके आया हूं और लास्ट में मैं आपको कैसे भूल जाऊंगा, तो मैंने पहले से वीडियोस दे रखे हैं, तो आप प्लीज़ उनको देख लें। अब आइए हम चर्चा करने का प्रयास करते हैं international relations and politics के बारे में, जहां से बहुत ज़्यादा परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। उन प्रश्नों को या ऐसे प्रश्न जो कि परीक्षा में आपकी बार आने वाले हैं 2024 और 25 के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा, ठीक है। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं कौन कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं आपकी बार। पहला क्वेश्चन आप देखेंगे भैया, पहला क्वेश्चन आ चुका है। पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अर्थ और परिभाषा दीजिए, यानी कि इंटरनेशनल जो पॉलिटिक्स होती है इसके अर्थ और इसके डेफिनेशन यानी परिभाषा दोनों आप बता आपको बतानी है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अर्थ की अगर बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अर्थ समझने के लिए सबसे पहले हमको राजनीति यानी पॉलिटिक्स शब्द का मतलब समझना होगा।
राजनीति शब्द का अर्थ होता है राजनीति शास्त्र में अत्यंत व्यापक तौर पर प्रयोग होता है राजनीति शब्द का। व्यक्ति समाज में एकांगी जीवन व्यतीत नहीं कर सकता, उसका जीवन अन्य व्यक्तियों के सहयोग तथा स्वभाव पर डिपेंड करता है। अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए मनुष्य जो होता है कई संगठनों का निर्माण करता है और उन्हीं संगठनों के माध्यम से एक प्रकार से मनुष्य अपने जीवन की जो उद्देश्य होते हैं उनकी पूर्ति करने में लगा हुआ होता है। मतलब कि समान उद्देश्यों के लिए समान हितों वाले व्यक्तियों का संगठन उद्देश्य की पूर्ति का साधन होता है। विभिन्न संगठनों में सहयोग की भावना विद्यमान होती है, यानी संगठन में जो परस्पर व्यक्ति जुड़े होते हैं वो सहयोगात्मक भावना से जुड़े हुए होते हैं, एक दूसरे का सहयोग करते हैं। इसके अलावा संगठनों में कभी-कभी पारस्परिक प्रतिस्पर्धा, विचारों में भिन्नता, हितों की भिन्नता भी कभी-कभी हो सकती है, लेकिन अधिकतर मात्रा में सहयोगात्मक दृष्टिकोण ही होता है। अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए अथवा प्रभाव क्षेत्र बढ़ाने के लिए अपना संगठन शक्ति का आश्रय लेते हैं। शक्ति के द्वारा ही संगठन का क्षेत्र विस्तार किया जाता है। संगठन और जो है उसका फैलाव कब होगा? जब संगठन के पास पावर होगी, शक्ति होगी, ठीक है। यानी शक्ति जो होती है एक प्रकार से अगर होगी तो एक प्रकार से संगठन का विस्तार होगा। और इसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रत्येक संगठन जो होते हैं दूसरे संगठनों पर किसी न किसी तरह से नियंत्रण रख करके अपने हितों को निरंतर आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में यही होता है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रत्येक संगठन होते हैं, अलग-अलग देशों को मिलाए हुए, अलग-अलग विचारधारा से संबंधित या एक जैसी विचारधारा संबंधित संगठन होते हैं, एक संगठन और अलग-अलग विचारधाराओं के देश मिलकर के अलग-अलग संगठन का निर्माण करते हैं। और उन्हीं संगठनों में हर एक संगठन अपने संगठन को आगे बढ़ाने का प्रयास करता है। ऐसे में दूसरा संगठन पीछे छूट रहा है उससे नहीं मतलब होता, अपने संगठन को आगे बढ़ाना है, उसमें कूटनीति, साम दाम दंड भेद, शक्ति, पावर सब कुछ प्रयोग करके अपने संगठन को आगे बढ़ाना है, बस निजी स्वार्थों को ध्यान में रखना है बस, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये आगे बढ़ाने का प्रयास है। इस प्रकार स्पष्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रतिस्पर्धा की भावना विद्यमान रहती है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रतिस्पर्धा यानी कि कंपटीशन लगातार होता रहता है। हर एक देश, हर एक संगठन अपने आप को एक प्रकार से अपने आप का विस्तार करना चाहता है और अपने आप को पावरफुल साबित करने के लिए तमाम प्रकार के कर्म करता है। स्प्राउट महोदय इसकी परिभाषा को देते हुए कहते हैं कि स्वतंत्र राजनीतिक समुदायों, खास करके ऐसे राज्यों के अपने अपने उद्देश्यों या हितों में आपसी विरोध में संघर्ष से उत्पन्न उनकी क्रिया प्रतिक्रिया एवं संबंधों का अध्ययन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहलाता है। क्या स्वतंत्र राजनीतिक समुदायों समुदायों में संघर्ष से उत्पन्न होने वाली, अब संघर्ष किसमें होगा, जो एक प्रकार से जो राज्य होंगे अपने अपने उद्देश्य और हितों की जो लिए जो आपस में विरोध करते हैं अलग अलग देश, तो उन्हों उन्हीं के बीच में संघर्ष होगा। तो उसी संघर्ष से उत्पन्न जो क्रिया प्रतिक्रिया होगी, ठीक है, एक कोई देश क्रिया करेगा तो दूसरा दूसरा देश प्रतिक्रिया देगा उसका, फिर ये देश क्रिया करेगा फिर वो प्रतिक्रिया देगा, तो क्रिया प्रतिक्रिया का एक प्रकार से सिस्टम चलता रहेगा। और संबंध, इन्हीं क्रिया प्रतिक्रियाओं का संबंध का अध्ययन जो है, जो संघर्ष से उत्पन्न होता है विभिन्न देशों के, ठीक है, विभिन्न समुदायों के, विभिन्न राजनीतिक समुदायों के एक प्रकार से बीच में जो संघर्ष उत्पन्न होता है, इसी का अध्ययन करता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो बेसिकली अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में एक संगठन होता है या देश, कई देशों का संगठन होता है, ठीक है, जो कि एक विचारधारा को या एक समान हित को एक प्रकार से ध्यान में रख करके बनाए जाते हैं और उसी समान हित को या उसी लक्ष्य को पूरा करने के लिए अलग अलग एक प्रकार से क्या होते हैं, ये अलग अलग एक प्रकार से देशों के साथ या अलग अलग संगठनों के साथ संघर्ष करते हैं और उसी संघर्ष का अध्ययन, ठीक है, करता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। क्लियर? दूसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन आ चुका है। चले फटाफट से वीडियो को लाइक और चैनल पर अगर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन क्षेत्र बताएँ। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन क्षेत्र निम्न है। पहला, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शक्ति का अध्ययन किया जाता है। किसका अध्ययन किया जाता है? पावर का। यानी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में पावर का बहुत महत्व योग होता है, मतलब बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है, क्योंकि जो शक्ति होती है उसके द्वारा ही एक प्रकार से सत्ता चलायमान होती है। अगर सत्ता के पास शक्ति ना हो तो एक प्रकार से सत्ता उतने अच्छे तरीके से नहीं चल पाएगी जितने अच्छे तरीके से शक्ति होने पर चलती है। यानी शक्ति बहुत ज़रूरी होती है किसी भी शासन प्रशासन को आगे बढ़ने में। क्लियर? दूसरी बात, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का अध्ययन एक प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के क्षेत्र में किया जाता है। किसका? अंतर्राष्ट्रीय संगठन जो तमाम सारे होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संगठन में जैसे कि दक्षेस हो गया, सार्क हो गया, या एक प्रकार से क्वाड हो गया, नाटो हो गया, ठीक है, ऐसे ही तमाम प्रकार के और संगठन है, ब्रिक्स है, ठीक है, इसके अलावा बिम, बिम्स्टेक है, ये तमाम प्रकार के जो संगठन होते हैं, क्वाड वगैरह हो गए, ये सब ऐसे संगठन है जो कि विभिन्न देशों या विभिन्न एक प्रकार से देशों जो कि समान हित चाहते हैं उनका संगठन है, ठीक है, तो उन्हीं उन संगठनों का अध्ययन करता है, खास करके अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का। तीसरी बात, युद्ध और शांति की गतिविधियों का अध्ययन करता है। युद्ध और शांति की जो गतिविधियां होती हैं इन दोनों का अध्ययन करता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। चौथी बात, राज्यों के आपसी संबंधों का अध्ययन करता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। यानी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अंतर्गत विभिन्न देशों के बीच जो संबंध होता है उन संबंधों का अध्ययन करता है। जैसे कि पाकिस्तान और चाइना के बीच में क्या संबंध है, भारत और पाकिस्तान के बीच में क्या संबंध है, भारत श्रीलंका और के बीच में क्या संबंध है, या भारत का उन, उनके पड़ोसी देशों के बीच में क्या संबंध है, ये सब अध्ययन एक प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में होता है। और बेसिकली अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन में अंतर्राष्ट्रीय संबंध जो होता है उसमें खास करके इसका अध्ययन और पावरफुल तरीके से होता है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय कानून का अध्ययन किया जाता है इसमें। किसका? अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। इसके अलावा विदेश नीति का अध्ययन किया जाता है। विदेश नीति मतलब होता है फॉरेन पॉलिसी। हर एक देश की अपनी फॉरेन पॉलिसी होती है, तो उस फॉरेन पॉलिसी का अध्ययन भी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अंतर्गत किया जाता है। इसके अलावा सैनिक संगठनों का अध्ययन किया जाता है, तमाम प्रकार के जो सैनिक संगठन होते हैं। इसके अलावा परमाणु शक्ति का अध्ययन भी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अंतर्गत किया जाता है। तो ये विभिन्न क्षेत्र हैं जिस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का स्कोप है ये, यानी इन सभी क्षेत्रों का अध्ययन अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र के या अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के क्षेत्र के अंतर्गत किया जाता है। क्लियर, ये विषय क्षेत्र के अंतर्गत। तो ये पॉइंट ध्यान रखेंगे, परीक्षा में हंड्रेड परसेंट ये प्रश्न आने वाला है, तो आप जो है इस प्रश्न को एकदम से याद कर लीजिएगा। हंड्रेड परसेंट प्रश्न आपका ये लघु उत्तरीय में आने वाला है, तो इसको आप बहुत ही बारीकी के साथ देखेंगे तो आपको मैंने आपको सारी चीज़ें बता रखी हैं, तो आप आसानी से कर पाएंगे।
तीसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है खेल सिद्धांत। अब ये खेल सिद्धांत है क्या? खेल सिद्धांत को गणितज्ञों और अर्थशास्त्रियों ने विकसित किया है। इसे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में लागू करने का प्रयत्न किया गया है। अनेक समानताओं के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को एक खेल मान करके उसका अध्ययन किया जाता है। इसको जॉन न्यूमैन ने विकसित किया है खेल सिद्धांत को। किसने? जॉन न्यूमैन एक विद्वान हैं, इन्होंने खेल सिद्धांत को विकसित किया। जिस प्रकार से खेल में क्या होता है, दो पक्ष होते हैं, हर एक खेल में दो पक्ष होते हैं और वे दोनों जीतने का प्रयास करते हैं। हर एक टीम जो होती है जीतने का प्रयास करती है। जैसे आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया ने, ऑस्ट्रेलिया को कल भारत ने हराया, ठीक है, तो एक प्रकार से ऑस्ट्रेलिया और भारत दोनों एक प्रकार से हैं, दोनों जीतना चाह रहे थे, तो भारत जीत गया, ऑस्ट्रेलिया हार गई और ऑस्ट्रेलिया से बदला भी भारत ने ले लिया। और मैं तो मैंने मैच देखा, पूरा मैच मैंने देखा, ठीक है, मुझे बड़ा अच्छा लगा। और क्यों देखा मैंने? क्योंकि जब विश्व कप में एक प्रकार से जो उसमें हारा था इंडिया, मुझे बड़ा दुख पहुंचा था। और एक प्रकार से मैं ऑस्ट्रेलिया का मैच इसलिए देखा भारत का बैठ करके समय निकाल करके, क्योंकि एक प्रकार से मैंने डिजिटल बोर्ड पर पूरा मैच देखा, ठीक है, इसी डिजिटल बोर्ड पर मैंने पूरा मैच देखा और सभी लोगों को बुला करके भी दिखाया कि भैया आओ देखो, और मैंने बताया कि आज मैच जीतेगा इंडिया, मतलब कि पहले से पूरा फुल फॉर्म बना करके, और जो है उस पर इंडिया खरी उतरी। भारत, भारतीय बॉलर और ख़ास करके रोहित शर्मा ने बड़ा अच्छा काम किया, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा और मैं खुश हो गया, ठीक है। तो जिस प्रकार से खेल में दो पक्ष होते हैं और हर एक पक्ष जो है जीतने का प्रयास करता है, उसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भी दो पक्ष होते हैं और सभी विजयी होने का प्रयास करते हैं, लेकिन उनमें से केवल एक ही विजयी होता है। खेल सिद्धांत में प्रत्येक पक्ष अपने विरोधी टीम की गलतियों का सूक्ष्मता से अध्ययन करता है और उन्हीं गलतियों पर एक प्रकार से उन्हीं गलतियों पर प्रहार करता है और इस तरीके से वो तमाम प्रकार की रणनीति वगैरह बना करके उन सभी गलतियों को छांटता है और उन गलतियों पर प्रकार उन, उन गलतियों को एक प्रकार से ख़त्म करने का प्रयास करता है। उन गलतियों से एक प्रकार से मतलब उनकी गलतियों को देखता है कि भाई कौन सा खिलाड़ी किस बॉल पर आउट हो रहा है, तो उसके खिलाफ वैसी रणनीति बनाई जाती है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। चौथा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, विदेश नीति के तत्व कौन कौन से हैं, फॉरेन पॉलिसी के कौन कौन से तत्व होते हैं। देखिए विदेश नीति निर्धारक कई तत्व होते हैं जो विदेश नीति को का निर्धारण करते हैं। जैसे कि पहला होता है भौगोलिक स्थिति। भौगोलिक स्थिति जो होती है ये एक प्रकार से डिसाइड करती है किसी देश की विदेश नीति कैसी होगी, ठीक है। दूसरी बात, वहाँ रह रही जनसंख्या भी डिसाइड करती है कि वहाँ की फॉरेन पॉलिसी कैसी होगी। प्राकृतिक संपदा वहाँ पर कितनी पाई जाती है ये भी डिसाइड करती है। औद्योगिक क्षमता उस देश की कैसी है ये भी डिसाइड करती है। सैनिक शक्ति उसके पास कितनी है उस देश के पास, उस देश की भाषा, धर्म, नस्ल और संस्कृति कैसी है, विचारधारा कैसी है, नीति निर्माता कैसे हैं वहाँ के, यानी जो नीतियों का निर्माण करते हैं वो कैसे हैं, विश्व जनमत कैसा है उनका, विश्व संगठन कैसा है उनका, ठीक है, अन्य देशों की की प्रतिक्रिया उस देश के प्रति कैसी है। तो ये सब एक प्रकार से विदेश नीति को बनाने में ये तमाम प्रकार के तत्व जो लिखे हुए हैं, ग्यारह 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 के ग्यारह तत्व, ये एक प्रकार से जो है भूमिका निभाते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विदेश नीति का निर्धारण करने में, ठीक है। किसी भी देश की फॉरेन पॉलिसी में ये ग्यारह पॉइंट्स जो होते हैं वो भूमिका निभाते हैं, उसको प्रभावित करते हैं। क्लियर। पांचवा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। पांचवा क्वेश्चन है, आसियान की महत्ता बताएं। आसियान क्या है? आसियान एक देशों का संगठन है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अधिकांश विचारकों ने आसियान के कार्यों को निराशाजनक माना है। यूरोपीय साझा बाजार की अपेक्षा यह संगठन सदस्य राज्यों में आर्थिक सहयोग तीव्र गति से नहीं बढ़ा पाया है, लेकिन फिर भी इस संगठन का काफ़ी महत्व आज बना हुआ है। आसियान का मतलब होता है दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र संघ, ठीक है, जिसको आप दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र संघ यानी दक्षिण पूरब के जो एशिया के देश हैं वो। अब दक्षिण पूरब में कौन से देश पड़ते हैं आपके? दक्षिण पूरब में जैसे इंडोनेशिया, मलेशिया, ऐसे और देश जो होते हैं, जो है इंडोनेशिया, मलेशिया, ठीक है, और जो एक प्रकार से और भी देश वहाँ वियतनाम, लाओस, कंबोडिया, ये सब जो देश पड़ते हैं वही सब इसके सदस्य देश हैं, ठीक है। इसका गठन सदस्य राज्यों में व्यापारिक क्षेत्र को बढ़ाने के लिए किया गया है। इसने कुछ सीमा तक मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने में सफलता प्राप्त की है। यह एक असैनिक संगठन है। आसियान की सफलता को देखते हुए यह कहा जा सकता है कि भारत आसियान का पश्चिमी पंख है, जापान और कोरिया पूर्वी पंख हैं इसके। आसियान रूपी जंबो जेट के उड़ने, मतलब जंबो जेट मतलब एक जहाज़ होती है, तो उसके उड़ने के लिए दोनों पंखों का सहयोग अपेक्षित है, यानी जापान और कोरिया पूर्वी पंख के रूप में और आसियान का पश्चिमी पंख है भारत, और दोनों, ये दोनों तरफ एक प्रकार से पंख मजबूत है और बीच में उसकी बॉडी है जो कि एक प्रकार से उसके लिए बड़ी अच्छी सुविधा प्रदान करते हैं दोनों देश। भारत आसियान के महत्वपूर्ण भागीदार बना हुआ है और इस तरीके से भारत, जापान और कोरिया इन सभी का एक प्रकार से सहयोग भी प्राप्त होता है आसियान के देशों को। तो ये है आसियान। छठा नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आ चुका है विचारधारा। विचारधारा क्या है? छठा नंबर क्वेश्चन बहुत बढ़िया प्रश्न है। विचारधारा, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विचारधारा जो होती है इसका विशेष महत्व होता है, क्योंकि विचारधारा को यथार्थवादी तत्व भी माना जाता है, ठीक है। विचारधारा को न केवल अशांति उत्पन्न करने वाला तत्व माना जाता है, बल्कि यह शांति उत्पन्न करने वाला भी तत्व होता है। विचारधारा को विदेश नीति के वास्तविक उद्देश्य छिपाने का आवरण कहा जाता है, क्योंकि जो विचारधाराएं होती हैं विदेश नीति के जो वास्तविक उद्देश्य होते हैं उनको छिपाने का काम करती हैं। पैडलफोर्ड और लिंकन महोदय ने कहा कि विचारधारा आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक इन सभी मूल्यों तथा लक्ष्यों से संबंधित विचारों का एक निकाय होता है जो इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए कार्यों की योजना तैयार करती है, वो विचारधारा होती है। बेसिकली विचारधारा जो होती है उसका राष्ट्रीय मतलब राष्ट्रीय शक्ति का तत्व होता है एक विचारधारा। कोई भी विचारधारा उस देश की राष्ट्रीय शक्ति के एक हथियार या एक तत्व के रूप में सामने आती है। आज संपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय राजनीति विचारधारा के आधार पर ही बटा हुआ है, क्योंकि विचारधाराएं एक प्रकार से तीन प्रकार की विश्व विश्व में फैली हैं इस समय। तीन विचारधाराएं कौन कौन सी हैं? पहली है यथास्थिति की विचारधारा, जैसे है वैसे, ठीक है। दूसरी है साम्राज्यवाद की विचारधारा, यानी कि विचारधारा यथास्थिति मतलब कि क्या होता है, जैसा मतलब कि मान लेते हैं अब भारत एक प्रकार से इतना देश फैला हुआ है भारत, ठीक है, ये भारत देश की पूरी कंट्री में बता रहा हूँ, तो ये भारत है अपना, अभी इतने में फैला हुआ है। भारत सोचे कि भाई मैं, मेरे को इतना ही देश चाहिए, मुझे आक्रमण किसी पर नहीं करना। तो ये पहले देश होता है कि भाई यथास्थिति की विचारधारा, यानी अपनी स्थिति जैसी है हमारी वैसी बनी रहे, ना हमको घटना है ना बढ़ना है। दूसरी होता है साम्राज्यवाद विचारधारा, यानी कि जो एक प्रकार से अपने विस्तार की बात करता है, साम्राज्यवादी। साम्राज्यवाद का मतलब क्या होता है कि अपना वो विस्तार करता है, अपनी सीमा विस्तार के बारे में हमेशा सोचता रहता है, ठीक है। और तीसरी विचारधारा होती है अस्पष्ट विचारधारा, यानी ऐसे देश जिनकी कोई विचारधारा ही नहीं है कि हमको आगे बढ़ना है या क्या करना है, ठीक है। तो ये होती विचारधारा। सातवां क्वेश्चन आप देखेंगे, <coughs> सातवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है सुरक्षा परिषद में निषेधाधिकार। देखिए सुरक्षा परिषद में निषेधाधिकार की अगर बात की जाए तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पंद्रह सदस्यों में से पाँच अस्थायी सदस्य हैं। ये अस्थायी सदस्य देशों में खास करके संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, फ्रांस, ब्रिटेन और चीन शामिल हैं। बेसिकली मैं अगर आपको बताऊं तो पंद्रह सदस्य देश हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के, जिसमें से दस जो हैं, दस देश जो हैं वो अस्थायी सदस्य हैं, ठीक है। क्या हैं? दस देश जो हैं अस्थायी सदस्य हैं, जिनमें भारत का भी नाम आता है, ठीक है, जिसमें भारत भी शामिल है। बाकी पांच अस्थायी सदस्य देश हैं, ठीक है, जिसमें आपका जो है रूस है, अमेरिका है संयुक्त राज्य, और फ्रांस है, ब्रिटेन है और चाइना है। भारत भी इसमें शामिल हो जाता, लेकिन चाइना इसका विरोध कर देता है। और इन पांचों के पास एक वीटो पावर होता है, और वो वीटो पावर जो एक प्रकार से होता है, उस वीटो पावर का प्रयोग वो जब जब वो देश कर लेता है तो एक प्रकार से कोई भी काम पास नहीं होता है। अगर मान लेते हैं चाइना चाहे, मतलब चाइना, ब्रिटेन, फ्रांस और रूस चाहे कि हमको कोई काम करना है, और अमेरिका की ना चाहे कि हमको नहीं करना, तो नहीं होगा वो काम, ठीक है। ऐसे ही अगर रूस, फ्रांस, ब्रिटेन चाहे, अमेरिका चाहे कि हमको काम करना है, चाइना रोक दे, तो चाइना एक प्रकार से अगर रोक देगा तो काम नहीं होगा। कुल मिलाकर के इन पांचों की सहमति किसी भी देश को एक प्रकार से किसी भी मुद्दे पर होनी बहुत ज़रूरी होती है। अगर मान लेते हैं कोई मुद्दा सुरक्षा परिषद में है और उस पर पांचों लोगों का मत एक नहीं है तो उस वो मुद्दा लटका रहेगा। किसी महत्वपूर्ण विषय पर सुरक्षा परिषद के सभी पांचों सदस्यों का मत मिलना आवश्यक होता है। यदि कोई अस्थायी सदस्य प्रस्ताव के विरोध में मतदान करता है तो यह माना जाता है कि उस सदस्य ने वीटो यानी निषेधाधिकार का प्रयोग किया है और यह प्रस्ताव पारित नहीं होता। यही होता है सुरक्षा परिषद में निषेधाधिकार, जो कि इन पांच देशों के पास है, चीन के पास, ब्रिटेन के, फ्रांस के, रूस के और अमेरिका के, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन आ चुका है भैया, सभी लोग देखेंगे। आठवां नंबर क्वेश्चन आ चुका है।
आठवां क्वेश्चन से गुट निरपेक्षता को परिभाषित कीजिए। देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया दो गुटों में विभाजित हो गई। एक गुट का नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका कर रहा था और दूसरे गुट का नेतृत्व सोवियत संघ कर रहा था, यानी कि जो आज का रूस है वही सोवियत संघ होता था पहले। इसमें सोवियत संघ में भी कई देश शामिल थे, उस समय पंद्रह सोलह देश शामिल थे। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का एक प्रकार से भंग हो जाता है और उसके दौरान फिर एक प्रकार से पूरा का पूरा सोवियत संघ भंग हो जाता है। इन दोनों गुटों से दूर रहना गुट निरपेक्षता कहा गया, यानी कि ऐसे देश जो कि एक प्रकार से ना तो अमेरिका के पक्ष में गए और ना ही सोवियत संघ के पक्ष में गए, उनको गुट निरपेक्ष देश कहा गया। बेसिकली गुट निरपेक्षता ये एक प्रकार से जिसमें भारतीय महाशक्ति शामिल थी। गुट निरपेक्षता की बात पंडित जवाहरलाल नेहरू और भी कई देशों के विचारकों ने मिलकर के किया, ठीक है, जिसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू की मुख्य भूमिका रही है। भारत को इसका संस्थापक माना जाता है गुट निरपेक्षता का। भारत, मिस्र और यूगोस्लाविया ने मिलकर के गुट निरपेक्षा गुट निरपेक्षता आंदोलन चलाया था। भारत, मिस्र और यूगोस्लाविया के जो एक प्रकार से थे जो है मुखिया, उन उन लोगों ने गुट निरपेक्षता आंदोलन को तटस्थता या असंलग्नता के नाम से भी जानते हैं। गुट निरपेक्ष का मतलब होता है किसी के गुट में शामिल ना होना, यानी कि दोनों गुटों से समान दूरी बनाए रखते हुए गुट निरपेक्ष आंदोलन के पांच आधार बताए गए। वो पांच आधार कौन कौन से हैं? पहली बात गुट निरपेक्षता में बताई गई, स्वतंत्रता देश अपनी मतलब स्वतंत्र देश अपनी स्वतंत्र विदेश नीति पर चलता हो, पहली बात। दूसरी बात, सदस्य देश उपनिवेशवाद का विरोध करता हो। उपनिवेशवाद क्या होता है? यानी कि जैसे ब्रिटेन जो था उपनिवेशवादी था, ये दूसरे देश पर कब्जा करके वहाँ पर शासन करता था। जैसे कि भारत को इंग्लैंड ने मतलब ब्रिटेन ने उपनिवेश बना रखा था। तो उपनिवेशवाद क्या होता है कि भाई किसी दूसरे देश पर कब्जा कर लो, वहाँ के आर्थिक और राजनीतिक मामलों में हस्तक्षेप करो, ठीक है, और उसको वहाँ के शासकीय प्रशासकीय मामलों में हस्तक्षेप करो, वो होता है उपनिवेशवाद। तो उपनिवेशवाद का जो देश विरोध करेगा वो एक प्रकार से गुट निरपेक्षता का सदस्य हो सकता है। इसके अलावा वह ऐसा देश जो इसमें सदस्य हो, किसी सैनिक गुट का सदस्य ना हो। सैनिक गुट मतलब कि जैसे कि कोई सैनिक गुट है जैसे अमेरिका या फिर जो उपनिवेशवाद या साम्राज्यवाद या एक प्रकार से पूंजीवाद या किसी का ना हो, ठीक है। इसके अलावा किसी बड़ी ताकत के साथ द्विपक्षीय समझौता ना किया हो उसने। इसके अलावा सदस्य देश की सीमा में किसी बड़ी ताकत का कोई सैनिक अड्डा ना हो, यानी अमेरिका या रूस या ऐसी कोई बड़ी ताकतों का सैनिक अड्डा ना हो, तो उस देश एक प्रकार से गुट निरपेक्षता का एक प्रकार से सदस्य बन सकता है, गुट निरपेक्ष आंदोलन में शामिल हो सकता है। नौवां नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, निषेधाधिकार क्या है? निषेधाधिकार को वीटो पावर कहते हैं। किसी विषय पर हो रहे मतदान में विरोध में मत देना, विरोध में मत देना ही निषेधाधिकार होता है। यह शक्ति सुरक्षा परिषद, जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ की एक परिषद है, सुरक्षा परिषद, इसके पांच अस्थायी देश होते हैं। मैंने अस्थायी देशों के नाम बताए थे आपको, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन। सुरक्षा परिषद में महत्वपूर्ण विषयों पर इन पांचों सदस्यों का समर्थन आवश्यक होता है। अब मतदान के दौरान सभी मतलब अस्थायी सदस्यों के द्वारा अनुपस्थित रहना वीटो या निषेधाधिकार नहीं माना जाता है। अमेरिका के द्वारा वीटो का प्रयोग किए जाने से भारत के शशि थरूर संयुक्त राष्ट्र महासचिव नहीं हो पाए हैं, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये एक प्रकार संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में कुछ बातें ध्यान रखेंगे। दसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग बताएं। संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में अगर बताऊं तो इसके छः अंग होते हैं। पहला है महासभा, दूसरी है सुरक्षा परिषद, तीसरा है आर्थिक और सामाजिक परिषद, चौथा है न्याय परिषद, पांचवा है सचिवालय और छठा है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो ये सब एक प्रकार से इसके सुरक्षा परिषद के अंग हैं। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखिएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न आ चुका है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का महत्व बताएं। तो राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों और सामान्य नागरिकों के लिए अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का विशेष महत्व रहा है और इसके निम्न कारण देखने को मिलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति जो एक प्रकार से है, इसका अध्ययन का कई महत्व। पहला महत्व तो ये रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन से राज्यों की जो विदेश नीति होती है, किसी भी देश की फॉरेन पॉलिसी जो होती है, उस फॉरेन पॉलिसी के बारे में हम लोग जान पाते हैं, पता चल पाता है। और इसके अलावा जब हम राजनीति विज्ञान में मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन करते हैं तो इससे राज्यों के जो राष्ट्रीय हित होते हैं उनका आकलन कर पाते हैं कि किसी देश का राष्ट्रीय हित कितना होता है, कैसे होता है। प्रत्येक राज्य के राष्ट्रीय हितों में अंतर होने के कारण से उनके विदेश नीति में भी काफ़ी अंतर पाया जाता है, तो ये भी हम जान पाते हैं। इसके अलावा तकनीकी और प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी एंड इंडस्ट्री यानी प्रौद्योगिकी विकास के कारण से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का महत्व जो है वो बढ़ गया है आज वर्तमान में। इसके अलावा इससे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का ज्ञान हो जाना हो जाता है, जैसे कि नाटो के बारे में हम जान पाते हैं कि नाटो क्या है, नॉर्थ अटलांटिक जो ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है वो एक प्रकार से। इसके अलावा विश्व बैंक के बारे में, विश्व व्यापार संगठन के बारे में यानी कि डब्ल्यू टी ओ के बारे में, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, जी सेवन के बारे में, जी ट्वेंटी के बारे में, सार्क के बारे में, ब्रिक्स के बारे में, ये सब देशों के संगठन हैं, इन सभी के बारे में जानते हैं। इन सभी के बारे में अभी मैं चर्चा करूंगा, ठीक है। इसके अलावा हम लोग और क्या जान पाते हैं, हम लोग जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन से क्या जान पाते हैं, हम लोग अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन से युद्ध और शांति की गतिविधियाँ का पता चल मतलब पता पता लगा पाते हैं, तो ये भी। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय कानून का ज्ञान अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन से होता है, अतः इस विषय के अध्ययन का विशेष महत्व होता है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पढ़ने से हम बहुत सारी चीज़ों को जान पाते हैं, ठीक है। यानी एक प्रकार से इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है, नुकसान बहुत कम है। वैसे नुकसान ज़्यादा इसका होता नहीं है, इसका फ़ायदा ही अधिक होता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन के बारे में, क्योंकि जो अच्छी बातें उसको आप एब्जॉर्ब कर लें। यही होता है भाई, जो भी चीज़ें अच्छी हों उसको आप ग्रहण करें और जो बुरी चीज़ें हों या आपको ना पसंद हो उनको इग्नोर कर दें।
राष्ट्रीय हित क्या है बताएं। राष्ट्रीय हित जो होता है क्या है, परिभाषा दे। राष्ट्रीय हित एक व्यापक शब्द होता है। प्रत्येक देश का राष्ट्रीय हित उसकी आवश्यकताओं के अनुसार अलग-अलग होता है। क्योंकि प्रत्येक देश जो होते हैं उनकी आर्थिक और सैनिक जो तत्व होते हैं, उसकी प्राचीन परंपराएं जो होती हैं, आचार विचार होते हैं, रीति रिवाज होते हैं, धार्मिक, दार्शनिक, भौगोलिक स्थितियां जो होती हैं राष्ट्रीय हित के निर्माण में बहुत ही सहायता देती हैं। समय और परिस्थिति के अनुसार राज्यों के राष्ट्रीय हितों में परिवर्तन बदलता होता रहता है, चूँकि परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है और समय और परिस्थिति के हिसाब से हर एक चीज़ में परिवर्तन होता रहा है। तो राज्य और राष्ट्रीय विचार में तो परिवर्तन हो, होगा ही, राष्ट्रीय हितों में परिवर्तन होगा। इसीलिए राज्यों की विदेश नीतियाँ भी बदलती रहती हैं समय समय पर। राष्ट्रीय हित की अवधारणा समाज के मूलभूत मूल्यों से जुड़ी हुई है। राज्यों के राष्ट्रीय हित चार प्रकार के होते हैं। पहला होता है मुख्य हित, दूसरा होता है गौण हित, तीसरा होता है अस्थायी हित और चौथा होता है परिवर्तनशील हित। तो ये चार प्रकार के हित होते हैं किसी भी देश के, ये बात आप ध्यान रखेंगे। मतलब राष्ट्रीय हित ये चार प्रकार के होते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे, बढ़िया प्रश्न है। प्रश्न है राष्ट्रीय शक्ति के तत्व बताएं। पहला तत्व होता है भौगोलिक स्थिति, राष्ट्रीय शक्ति का ही तत्व है। भौगोलिक स्थिति अगर आपकी मजबूत है, दृढ़ है, तो आप भौगोलिक रूप से ही मजबूत हैं, तो राष्ट्रीय शक्ति ये भी एक। प्राकृतिक संसाधन आपके पास खूब ज़्यादा तो भी आप मजबूत हैं, आपके पास शक्ति है। तीसरी बात, जनसंख्या अगर आपके पास है तो भी आप मजबूत हैं। चौथी बात, औद्योगिक क्षमता अगर आपके पास ज़्यादा है, उद्योग वगैरह ज़्यादा है आपके यहाँ, तो भी आप एक प्रकार से पावरफुल देश माने जाएंगे। आपके पास तकनीकी ज्ञान है तो भी आप पावरफुल कंट्रीज़ में गिने जाएंगे। इसके अलावा सैनिक तत्परता अगर आपके अंदर है, आपके देश में सैनिक तत्परता तत्परता बड़ी अच्छी, तो भी आपका देश अग्रणी देशों में गिना जाएगा। इसके अलावा राष्ट्रीय नेतृत्व अगर आपके अच्छे हैं तो भी राष्ट्रीय शक्ति के तत्व में शामिल है। और कूटनीतिक क्षमता, ये आठ पॉइंट या आठ तत्व जो होते हैं किसी देश की शक्ति के तत्व हो सकते हैं, किसी भी देश के, जो कि एक प्रकार से अच्छा देश होता है जिसके। ठीक है, चौदह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। चौदह नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखिएगा। प्रश्न है आदर्शवादी सिद्धांत क्या है। आदर्शवादी विचार अठारहवीं शताब्दी में सामने आया, जिसमें युद्ध के लिए कोई स्थान नहीं दिया गया है। आदर्शवाद अंतर्राष्ट्रीय समाज का एक ऐसा चित्र प्रस्तुत करता है जो शक्ति की राजनीति, अनैतिकता और हिंसा से मुक्त होता है। आदर्शवादी दृष्टिकोण इस बात का समर्थक है कि शिक्षा और अंतर्राष्ट्रीय संगठन की सहायता से संसार को शांति में बनाया जा सकता है। आदर्शवादी दृष्टिकोण अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के लिए कुछ सिद्धांत बताता है। पहला सिद्धांत ये है, आदर्शवादी विचार जो होता है कहता है कि राज्यों को अपने व्यवहार में नैतिक यानी मोरल जो वैल्यूज़ हैं या मोरल जो थ्योरीज हैं, उन मोरल थ्योरीज पर चलना चाहिए। हर एक देश को ऐसा आदर्शवाद बताता है।
दूसरी बात, राज्यों को निष्पक्ष नीतियाँ अपनानी चाहिए, यानी कोई कोई पक्षपात नहीं करना चाहिए किसी भी व्यक्ति के साथ, किसी भी दूसरे देश के साथ। तीसरी बात, विश्व सरकार की स्थापना करके शक्ति की राजनीति को समाप्त कर देना चाहिए, ठीक है, ये भी बात किसने बताई, एक प्रकार से आदर्शवादी विचारक बताते हैं। इसके अलावा सर्वाधिकारी राज्यों में ऐसे दलों का अस्तित्व समाप्त कर देना चाहिए, ठीक है, सरकार सर्व मतलब कि सर्वाधिकारी राज्यों में, यानी जहाँ पर सर्व सर्वाधिकार हो, सभी को अधिकार मिला हो, ऐसे राज्यों में ऐसे दलों का अस्तित्व समाप्त कर देना चाहिए जो तानाशाही सिद्धांतों में विश्वास करते हैं। यानी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जो कि एक प्रकार से तानाशाही चाहती हैं, ऐसी पॉलिटिकल पार्टियों को रद्द कर दिया जाए, उनको हटा दिया जाए, उनकी निरस्त, उनको, उनकी सदस्यता जो है निरस्त कर दी जाए। ऐसे तमाम प्रकार के काम कर सकते हैं। ऐसा आदर्शवादी जो विचारक होते हैं, आइडियलिज्म से संबंधित जो सिद्धांतकारी जो विचारक हैं, आइडियलिज्म देने वाले, वो लोग बताते हैं एक राज्य के बारे में, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं, पंद्रह नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। फटाफट से आप देखेंगे, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, जिसको सार्क के रूप में जानते हैं आप, ये क्या है? सार्क, ठीक है। सार्क का एक प्रकार से जो होता है, इसको क्या लिखते हैं? S double A R C, इसी को सार्क कहते हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? दक्षेश बोलते हैं। दक्षेश इसलिए बोलते हैं क्योंकि दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, दक्षेश इसको बोलते हैं। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन की अगर बात करें, सार्क, इसकी स्थापना 1985 यानी 1985 में आ, की गई थी। इसके निर्माण में बांग्लादेश और भारत ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। सार्क का मुख्यालय बेसिकली नेपाल की जो राजधानी है ये काठमांडू में पड़ता है। नेपाल की राजधानी काठमांडू है, उसी काठमांडू में एक प्रकार से दक्षेश यानी सार्क की स्थापना होती है उन्नीस सौ पचासी में और उसका मुख्यालय काठमांडू में स्थापित किया गया। यह सैनिक संगठन नहीं है। सार्क के घोषणा पत्र में कहा गया है कि सदस्य राज्यों में लोकतंत्र का होना आवश्यक है, यानी जो भी सार्क के देश हैं उनमें लोकतंत्र होना आवश्यक है, यानी कि प्रजातंत्र वो उसका होना जरूरी है, ठीक है। क्योंकि लोकतंत्र देशों का ही एक प्रकार से संगठन है ये। अगर एक प्रकार से कोई धार्मिक कंट्री है तो इसमें शामिल नहीं हो सकती, यानी लोकतंत्र होना बहुत ज़रूरी है। इसकी बैठकें प्रत्येक वर्ष होती हैं। यदि किसी सदस्य राज्य में लोकतंत्र नहीं है तो सार्क की नियमित बैठकें स्थगित की जा सकती हैं। यदि सदस्य राज्य आतंकवाद को बढ़ावा देता है तो तब भी उसकी बैठक स्थगित की जा सकती है। जैसे 2016 में पाकिस्तान के द्वारा आतंकी गतिविधि में लिप्त होने के कारण से पाक जब लिप्त था उसमें, तो इस कारण से सार्क बैठकें जो थीं वो स्थगित कर दी गई थी। सार्क के संस्थापक देशों में खास करके सात देशों का नाम आता है, जिसमें भारत शामिल है, पाकिस्तान शामिल है, बांग्लादेश शामिल है, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, मालदीव शामिल है। अब आप सोच रहे होंगे कि भैया पाकिस्तान तो इस्लामिक स्टेट है, तो फिर ये कैसे शामिल है इसमें? पाकिस्तान इस्लामिक है और शामिल है ये, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे, क्योंकि कुछ जो है अपवाद होते हैं, एक्सेप्शन होते हैं।
बाद में अफगानिस्तान भी इस देश में मतलब कि संगठन में शामिल हो जाता है। किसमें भैया? सार्क में अफगानिस्तान भी शामिल हो जाता है। सार्क का मुख्य लक्ष्य था आतंकवाद का खात्मा करना, गरीबी का उन्मूलन करना, यानी गरीबी को ख़त्म करना, आर्थिक सहयोग करना, एक देश दूसरे देश को आर्थिक सहयोग करेंगे, संचार और विज्ञान में प्रगति करना, ये सब एक प्रकार से, ये एक प्रकार से दक्षेस का जो है एक प्रकार से उद्देश्य था। सोलह नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, पंचशील सिद्धांत के बारे में बताएं। पंचशील सिद्धांत भारतीय विदेश नीति की शांति प्रियता, मैत्री और सह अस्तित्व की नीति का परिचायक है, जिस पर 29 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को भारत और चीन के बीच में संधि पर हस्ताक्षर हुए थे। पंचशील सिद्धांत की अगर बात की है तो कुछ इस प्रकार से थे। नेहरू जी पंचशील सिद्धांत के प्रणेता माने जाते हैं। आ, पहली बात इसमें कही गई, एक दूसरे की प्रादेशिक अखंडता का सम्मान करेंगे दोनों देश, यानी भारत ना तो चीन की सीमा में जाएगा और ना चीन भारत की सीमा में आएगा, और एक दूसरे पर आक्रमण भी नहीं करेंगे, यानी चीन भारत पर नहीं करेगा ना भारत चीन पर करेगा। तीसरी बात, एक दूसरे के आंतरिक मामलों में आहस्तक्षेप करेंगे, यानी कि एक दूसरे के मामले में आंतरिक हस्तक्षेप नहीं करेंगे, यानी आहस्तक्षेप। आ माने होता है नहीं, हस्तक्षेप माने होता है कि हस्तक्षेप नहीं करेंगे, कोई आंतरिक मसला होगा उसमें चाइना हस्तक्षेप नहीं करेगा, चाइना नहीं बोलेगा, ठीक है, और अगर चाइना में कुछ होता तो भारत नहीं बोलेगा। चौथी बात, पारस्परिक समानता होगी, दोनों एक दूसरे को समान देश के रूप में देखेंगे, कोई छोटा बड़ा नहीं होगा। इसके अलावा शांतिपूर्ण साहस्तित्व, यानी साहस्तित्व मतलब होता है तुम भी बने रहो हम भी बने रहें, ठीक है, ये होता है साहस्तित्व। तो इस तरीके से एक दूसरे का सहयोग करके, ठीक है, आगे बढ़ें, ये होता है एक प्रकार से, ये पंचशील सिद्धांत में बताया गया, जो कि भारत और चीन के बीच में एक पांच समझौता हुआ था, पांच सिद्धांतों को आधार बना करके। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, दितांत यानी तनाव शैथिल्य क्या है? दितांत जो है एक फ्रेंच भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होता है तनाव में शिथिलता, मतलब तनाव में शिथिलता आना। तनाव शिथिलता का मतलब क्या होता है कि युद्ध वगैरह कम होना, या युद्ध के एक प्रकार से नियम बना देना कि भाई ये युद्ध नहीं कर सकते, ऐसे चीज़ें। तो सन 1960 के बाद या शीत युद्धों को ख़त्म कर देना, तो उन्नीस सौ साठ के बाद में अमेरिका और सोवियत संघ के मध्य तनाव में कमी आई, जिसका अनुमान दिन प्रतिदिन बढ़ती हुई मित्रता से लगाया जा सकता है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में विश्व दो गुटों में बढ़ चुका था, दो महाशक्तियाँ थीं, एक महाशक्ति थी अमेरिका और दूसरी थी सोवियत संघ यानी रूस। ये दोनों उभर करके सामने आई, दोनों में कटुतापूर्ण व्यवहार देखने को मिला, एक दूसरे में प्रतिस्पर्धा हो रही थी। चीन आगे बढ़ना चाहता, मतलब कि अमेरिका अपने आप को महान शक्ति घोषित कर रहा था, रूस भी अपने आप को महान शक्ति घोषित करने में लगा हुआ था, जिसे शीत युद्ध के रूप में परिभाषित किया गया। चूँकि ये लोग एक प्रकार से आपस में वैसे तो कभी सामने नहीं आए लड़ने के लिए, अमेरिका और रूस एक प्रकार से कभी आमने सामने लड़ने नहीं आए कि भाई सेना आ गई हो सामने आमने ना। रूस जो कर, जो करता था, अमेरिका के जो बगल में छोटे जो एक प्रकार से देश होते थे उनके यहाँ पर सैन्य अड्डे बना लेता था।
जो अमेरिका था वो रूस के किनारे सैन्य अड्डे बनाता था। इस तरीके से क्या होता था कि एक दूसरे से के साथ माइंड गेम खेलते थे, यानी कि ऐसा युद्ध जिसमें किसी प्रकार का कोई अस्त्र शस्त्र का प्रयोग ना किया जाए, बिना अस्त्र शस्त्र के, बिना किसी खून खराबे के, यानी माइंड गेम खेला जाए, कूटनीति का प्रयोग करके एक प्रकार से दूसरे की मानसिकता को हराया जाए, दूसरे की एक प्रकार से जो एक प्रकार से चीज़ें हैं उसको क्षति पहुंचाई जाए, उसकी आर्थिक चीज़ों को कमज़ोर किया जाए और उसके मानसिक संतुलन को बिगाड़ा जाए। ऐसे तमाम प्रकार के एक प्रकार से कृत्य करते थे आपस में, ठीक है। तो यही एक प्रकार से शीत युद्ध था। दोनों में कटुतापूर्ण व्यवहार देखने को मिला, जिससे शीत युद्ध के रूप में परिभाषित किया जाता है। दोनों देशों में जब मित्रतापूर्ण व्यवहार सामने आया तो उसे तनाव शैथिल्य कहा जाता है, यानी कि जब चाइना सॉरी जब अमेरिका और रूस के बीच में मित्रता बढ़ने लगी या एक प्रकार से तनाव में शिथिलता आई, वही होती है, यानी मित्रता हुई या तनाव में शिथिलता आई। दोनों महाशक्तियों में सहयोग एवं प्रतिद्वंदिता का रूप देखा गया। तो इस तरीके से यही तनाव शिथिलता होती है, अधितांत जिसको कहते हैं। अठारह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है, संचार सिद्धांत क्या है? संचार संदेशों के विनिमय और पारस्परिक समक्ष के मतलब पारस्परिक समझ के निर्माण की प्रक्रिया, मतलब कि विनिमय मतलब आदान प्रदान, पारस्परिक मतलब एक दूसरे से। तो संचार संदेश या मैसेज को एक दूसरे से मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने में सहायता करते हैं। वस्तुतः यह अर्थपूर्ण संदेशों का ऐसा पारस्परिक आदान प्रदान होता है संचार संदेश, जिसका उद्देश्य आपसी समझ को उत्पन्न करना होता है तथा पारस्परिक मानव व्यवहार को प्रभावित करना होता है। संचार मानवीय संबंधों का महत्वपूर्ण अंग होता है। यदि किसी संगठन के लोग एक दूसरे की भावनाओं को समझ लें तो निस्संदेह उत्पादन बढ़ने में मदद मिलेगी। संगठन में आपसी विचार विमर्श होगा और उतना जितना होगा उतना ही उपयोगी है। जितना शरीर के लिए कोशिकाएँ जरूरी हैं उतना ही एक प्रकार से किसी भी संगठन के लिए एक दूसरे का बातचीत करना जरूरी है। संचार एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी की व्यक्ति को संदेश देने की प्रक्रिया भी होती है। कुल मिलाकर मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संदेश भेजने की प्रक्रिया को संचार कहते हैं, कम्युनिकेशन कहते हैं, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। उन्नीस नंबर क्वेश्चन आ चुका भैया, शिमला समझौता क्या है? तो भारत पाक युद्ध के बाद में उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में जून के महीने में शिमला में दोनों देशों के बीच में शासन अध्यक्ष जो थे वो आए और बैठक हुई, जिसमें इंदिरा गांधी थी मतलब कि भारत की, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे पा, पाकिस्तान से। ये इंदिरा गांधी भारतीय प्रधानमंत्री थी और जुल्फ़िकार भुट्टो अमेरिका मतलब इसके प्रधान मतलब कि प्रधानमंत्री थे। कहाँ के? आ, क्या बोलते हैं, पाकिस्तान के। इन दोनों देशों के बीच में शिमला समझौता हुआ। और क्या समझौते में हुआ? पहली बात तो दोनों देश सभी आपसी विवादों का समाधान करके शांतिपूर्ण तरीके से सीधी बातचीत के द्वारा एक प्रकार से किसी मुद्दे का हल निकालेंगे। दूसरी बात, दोनों सरकारें एक दूसरे के विरुद्ध प्रचार नहीं करेंगी। और ज़रूरी भी होता है कि भाई देखें, शांति सबसे बड़ी चीज़ होती है। युद्ध में एक प्रकार से दोनों देशों के जनता को नुकसान पहुंचता है, हानि पहुंचती है, ठीक है, परेशान होती है वहाँ की जनता, किसी भी देश की मैं बात करूँ तो। भाई देखो, परमाणु बम आपके पास भी है, पाकिस्तान के पास भी, भारत के पास भी है, तो इससे क्या होता है, दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अभी मान लेते हैं कहीं पर खुदा ना खास्ता कभी पर दिक्कत कर दें, यानी किसी को मार दें या फिर कोई गोलाबारी होगी तो उससे नुकसान ही तो होता है। इसीलिए एक प्रकार से ये सब बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ठीक है, किसी भी देश को, यानी आक्रमण तो बिल्कुल नहीं, शांति का प्रचार करना चाहिए। हमेशा ऐसा सोचे कि कोई भी विवाद हो तो बातचीत के द्वारा उसका हल निकाल लिया जाए। इसके अलावा दोनों देशों के मध्य संबंध सामान्य बनाने के लिए संचार संबंध फिर से स्थापित करेंगे, ऐसा इसमें कहा गया। इसके अलावा दोनों देशों की सेनाएं अपने अपने प्रदेशों में वापस चली जाएंगी और दोनों देशों के शासन अध्यक्ष आपस में मिलते रहेंगे समय समय पर और हर एक मुद्दों पर बातचीत करते रहेंगे। एक प्रकार शिमला सम्मेलन में बातचीत करी गई। अगला क्वेश्चन से आपका बीस नंबर देखेंगे, प्रश्न है शांति के लिए एकता प्रस्ताव क्या है। तो विश्व शांति स्थापित करने की दिशा में महासभा को उपयोगी बनाने का महत्वपूर्ण प्रयास तीन नवंबर 1950 को किया गया था, जब शांति के लिए एकता प्रस्ताव स्वीकार किया गया। 1950 में दोनों कोरिया, खास करके उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया में युद्ध चल रहा था। महाशक्तियों के द्वारा वीटो का प्रयोग किए जाने के कारण से सुरक्षा परिषद कुछ नहीं कर पा रहा था। कोरिया युद्ध इतना भयावह हो गया था कि तीसरे विश्व युद्ध की संभावना बढ़ गई थी। युद्ध समाप्ति के लिए नवंबर 1950 में महासभा का अधिवेशन बुलाया गया। तीन नवंबर 1950 को युद्ध समाप्ति के लिए महासभा ने एक प्रस्ताव पारित किया, जिसे शांति के लिए एकता का प्रस्ताव माना जाता है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। इक्कीस नंबर क्वेश्चन आ चुका है, तो एकता प्रस्ताव किससे रिलेटेड था? दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया के युद्ध विराम से। इक्कीस नंबर प्रश्न है, शस्त्र नियंत्रण या निशस्त्रीकरण में क्या भेद है? देखिए, शस्त्र नियंत्रण से आशय राज्यों के पास सीमित मात्रा में शस्त्र होने चाहिए, अर्थात कुछ विशेष प्रकार के शस्त्रों पर नियंत्रण करना चाहिए, ये होता है आपका शस्त्र नियंत्रण। जबकि निशस्त्रीकरण का मतलब होता है कि शस्त्रों पर रोक लगा दिया जाए, एकदम से शस्त्र खत्म कर दिए जाए, यानी शस्त्र बनाने पर ही रोक लगा दी जाए या शस्त्र रखे ही ना जाए। निशस्त्रीकरण के अनुसार राज्यों के पास हथियार नहीं होना चाहिए, लेकिन पूर्ण नियंत्रण कोई नहीं चाहता है, ठीक है, क्योंकि आंतरिक व्यवस्था अथवा बाह्य आक्रमण से रक्षा करने के लिए कुछ शस्त्र और कुछ सैन्य बल जरूरी होता है रखना। अतः समस्या शस्त्र नियंत्रण की है, ना कि निशस्त्रीकरण की। ठीक है, निशस्त्रीकरण तो कोई भी देश चाहता ही नहीं है। समस्या एक प्रकार से बनी हुई है क्या कि शस्त्र नियंत्रण कैसे किया जाए। तो शस्त्र नियंत्रण एक प्रकार से यानी कि शस्त्रों को कम किया जाए ज़्यादा, चूँकि इस समय सभी देश एक प्रकार से शस्त्र नियंत्रण पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं और बहुत सारे देश एक प्रकार से शस्त्र बहुत ज़्यादा या उन शक्ति एक प्रकार से उनके पास बनाने के लिए, चूँकि उनका दूसरे देशों में प्रभुत्व स्थापित करना, इसलिए तमाम प्रकार के अस्त्र शस्त्रों का परीक्षण वगैरह किया करते हैं। तो ये बिल्कुल भी गलत बात है।
बाईस नंबर क्वेश्चन आ चुका है, शीत युद्ध के बाद अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की प्रवृत्ति बताएँ। पहली बात, ईरान इराक युद्ध की समाप्ति हुई है। दूसरी बात, अफगान समस्या का समाधान हुआ है शीत युद्ध के बाद में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की प्रवृत्ति में। तीसरी बात, नामीबिया की स्वतंत्रता हुई है, जर्मनी का एकीकरण हुआ है, कुवैत को इराकी कब्जे से मुक्त करवाया गया, पश्चिमी एशिया को शांति की स्थापना करी पश्चिमी एशिया में, सोवियत संघ को अंतर्राष्ट्रीय जो है मुद्रा कोष और विश्व कोष की सदस्यता प्राप्त हुई। इसके अलावा सोवियत रूस रूस को जी सेवन का सदस्य भी बनाया गया। तो इस तरीके से आप देखते हैं शीत युद्ध के बाद में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की प्रवृत्ति कुछ इस तरीके से रही है। ठीक है, आगे देखते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। तेईस नंबर प्रश्न है भैया, परमाणु संपन्न राष्ट्र कौन कौन से बताएं। तो इस समय परमाणु संपन्न राष्ट्रों की संख्या आठ के लगभग में है। परमाणु संपन्न उन्हें माना जाता है जिन जिसने अपने यहाँ परमाणु परीक्षण कर लिया है। इसमें पांच राज्य बेसिकली हैं, पहला था अमेरिका, दूसरा ब्रिटेन, तीसरा सोवियत रूस, फ्रांस और चीन। ये पुराने पांच देश थे जिन्होंने एक प्रकार से परमाणु परीक्षण कर लिया था। इसके बाद में भारत ने किया, फिर पाकिस्तान ने किया और उत्तरी कोरिया ने किया। यानी एक प्रकार से इन तीन राज्य नए हैं जिन्होंने परमाणु का परीक्षण किया। लेकिन परमाणु संपन्न राष्ट्रों के संगठन खास करके पी फाइव में केवल पुराने पांच राज्यों को ही शामिल किया गया है। भारत और इनको पाकिस्तान और उत्तर कोरिया को नहीं शामिल किया गया है। यूक्रेन और जॉर्जिया जो पूर्व में सोवियत रूस के प्रांत थे, आज भी उनके यहाँ परमाणु रिएक्टर हैं, लेकिन उनके द्वारा परमाणु का परीक्षण अभी नहीं किया गया है। ठीक है, ये चूँकि परमाणु परीक्षण पर रोक लगी हुई है इसलिए नहीं किया जाता, लेकिन बहुत सारे देश कर लेते हैं। ठीक है, चौबीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, भारत का परमाणु कार्यक्रम। भारत का परमाणु कार्यक्रम शांतिप्रिय कार्यों के लिए है। परमाणु संपन्न राज्य इस पर दबाव बनाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन 18 मई 1974 को भारत ने पोखरण में परमाणु परीक्षण करके सभी को आश्चर्यचकित कर दिया। अमेरिका, ब्रिटेन, रूस, फ्रांस और चीन के बाद भारत विश्व का सबसे बड़ा परमाणु संपन्न राष्ट्र बन गया है। भारत उन सभी देशों का समर्थक है जिनका परमाणु कार्यक्रम शांतिप्रिय कार्यों के लिए है। भारत कभी भी युद्ध का समर्थक नहीं रहा है और ना ही एक प्रकार से कभी रहेगा, यानी भारत हमेशा शांतिप्रिय रहा है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। अट्ठाईस नंबर मतलब पच्चीस नंबर क्वेश्चन आ चुका है। प्रश्न, युद्ध और उसके प्रकार बताएं। अंतर्राष्ट्रीय विवादों का शांतिपूर्वक हल न होने पर उस इनके समाधान के लिए युद्ध के उपाय अवलंब युद्ध के उपाय का अवलंबन किया जाता है। युद्ध एक प्रकार का राजनीतिक संपर्क होता है। ठीक है, यह कूटनीति के अतिरिक्त अन्य साधनों से विदेश नीति को जारी करने का प्रयास है। ओपेनहीम महोदय कहते हैं युद्ध के बारे में कि युद्ध दो अथवा दो दो या अधिक राज्यों के या दो या दो या दो से अधिक राज्यों में अपनी समस्त सेनाओं के द्वारा इस उद्देश्य से किया जाता है युद्ध, या ऐसा संघर्ष होता है जो किया जाता है जो दूसरे पक्ष को पराजित करने के लिए किया जाता है। विजेता के द्वारा उस पर शांति स्थापित करने की मनमानी शर्तें उस उस पर थोपी जाती हैं। युद्ध के कई प्रकार होते हैं। युद्ध के बेसिकली कई प्रकार हैं, जिनमें पहला होता है।
एक होता है न्यायपूर्ण युद्ध और दूसरा होता है अन्यायपूर्ण युद्ध। तीसरा हो, दूसरा होता है व्यक्तिगत और सार्वजनिक युद्ध। तीसरा है पूर्ण और अपूर्ण युद्ध। चौथा है गृह युद्ध। पांचवा है औपचारिक और अनौपचारिक युद्ध। छठा है आपका छापामार युद्ध और सातवां है समग्र युद्ध। तो ये सब युद्ध के कई प्रकार हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। छब्बीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है। प्रश्न भैया छब्बीस नंबर, श्रीलंका में भारतीय शांति सेना के बारे में बताएं। तो तमिल समस्या को लेकर के जब तमिल समस्या उत्पन्न हुई तो तमिल समस्या को लेकर के लिट्टे और श्रीलंका की सेना के बीच में संघर्ष चल रहा था। इसके समाधान के लिए भारतीय प्रधानमंत्री थे उस समय राजीव गांधी जी और श्रीलंका के राष्ट्रपति थे जयवर्धने। तो इनके बीच में उन्नीस सौ सतासी में क्या हुआ, एक समझौता हुआ जिसके तहत क्या हुआ, पचास हज़ार भारतीय सैनिक उन्नीस सौ सतासी में श्रीलंका गए। भारतीय शांति सैनिकों को श्रीलंका में डट करके मुकाबला करना पड़ा, जिसमें लगभग ग्यारह सौ सैनिक मारे जाते हैं भारतीय। श्रीलंका से भारतीय सैनिकों की पूर्ण वापसी उन्नीस सौ नब्बे में विश्वनाथ प्रताप सिंह यानी बीपी सिंह के समय में हुई। बीपी सिंह जब बने प्रधानमंत्री। भारत वापसी से पूर्व श्रीलंका में शांति स्थापित करने की दिशा में सैनिकों के द्वारा महत्वपूर्ण काम किया गया। इस तरीके से ये जो श्रीलंका में जो भारतीय सेना है उसने काम किया। तमिल समस्या को लेकर के ये एक प्रकार से आ, किया गया था। ये एक प्रकार से भारत में मतलब श्रीलंका में भारतीय सेना भेजी गई थी। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न मैं लगातार देता रहता हूँ। ठीक है, चलिए एक बार सभी दोस्त वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आगे देखते हैं, तो ये हो गया आपका सत्ताईस नंबर प्रश्न। आप देखेंगे, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। दक्षिण दक्षिण संवाद क्या है, बताएं भैया, फटाफट से आप लोग बताएंगे। सत्ताईस नंबर प्रश्न आ चुका है, दक्षिण दक्षिण संवाद क्या है। क्योंकि क्या हुआ, उत्तरी जो देश हैं, उत्तर पश्चिम के जो देश हैं, वो अपने आप को बड़े ज्ञानी बनाते मतलब समझते हैं। यानी जो गोरी कंट्रीज़ हैं, यानी कि वो अपने आप को क्या समझते हैं, बड़े ही ज्ञानी समझते हैं, यानी अपने आप को एक प्रकार से बहुत ही उच्च समझते हैं। और उनके पास चूँकि वो लोग आपस में तमाम व्यापार वगैरह करते हैं, तो आपस में वो लोग अपने कई संगठन बना रखे हैं जिससे वो एक प्रकार से अपना व्यापार वगैरह देखते हैं, करते हैं। लेकिन दक्षिण देशों को लेकर के कोई संगठन नहीं था। तो दक्षिण दक्षिण संवाद जो है ये है कि दक्षिण के जो देश हैं, खास करके अफ्रीका के देश और एशिया के देश, ठीक है, दक्षिणी एशिया और दक्षिणी अफ्रीका के देश, ये आपस में मिल करके या दक्षिणी गोलार्ध में जो विकासशील देश हैं मुख्य रूप से जो इसमें स्थित हैं दक्षिणी गोलार्ध में, वो आपस में संवाद करने की प्रक्रिया दक्षिण दक्षिण संवाद के नाम से जानी जाती है।
इन विकासशील देशों में आपसी संबंधों को दक्षिण दक्षिण संवाद के नाम से जाना जाता है। इन विकासशील देशों के सहयोग के कारण ही उनकी विकासशील देशों पर निर्भरता कम हुई है। दक्षिणी गोलार्ध में स्थित देशों के मध्य व्यापार का मार्ग खोल दिया गया है, जिससे इनकी आवश्यकताएँ पूरी हो रही हैं। यानी हर देश एक प्रकार से मुक्त रूप से व्यापार कर सकता है दक्षिण दक्षिण देशों में। यही दक्षिण दक्षिण संवाद है जो कि एक प्रकार से बहुत ज़रूरी एक प्रकार से होता है किसी भी देश के लिए, किसी भी देश को आगे बढ़ने के लिए। अट्ठाईस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ की भूमिका बताएँ, यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है ये क्या भूमिका निभाता है विश्व स्तर पर, ठीक है। हालांकि इसकी भूमिका बड़ी इंपॉर्टेंट है। नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में विश्व व्यापार संगठन की भूमिका बढ़ गई है। विकसित और विकासशील देश, विकसित देश वे देश हैं जिनका विकास हो चुका है, विकासशील वे देश हैं जिनका विकास हो रहा है। तो विकसित और विकासशील दोनों देशों के बीच में जो खाई है उस खाई को दूर करने के लिए नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को अस्तित्व में एक प्रकार से लाया गया है। वही अंतर्राष्ट्रीय वही व्यवस्था है विश्व व्यापार संगठन। विश्व व्यापार संगठन गैट का परिवर्तित नाम है, चूँकि इसका पहला नाम गैट था, ठीक है। डब्ल्यू टी ओ को पहले G A double G A T double T के नाम से जानते थे, यानी गैट कहते थे। यह उरुग्वे दौर में खास करके उन्नीस सौ छियासी की बहुप्रतीक्षित व्यापारकर्ताओं की एक प्रकार से समाप्ति के परिणाम स्वरूप अस्तित्व में आया था, ठीक है। भारत गैट और विश्व व्यापार संगठन का संस्थापक सदस्य रहा है शुरुआत से। विश्व व्यापार संगठन के आदेश पत्र में वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार, व्यापार से संबंधित निवेश, उपाय तथा व्यापार से संबंधित संपदा, अधिकार, ये सब शामिल हैं। विश्व व्यापार संगठन राज्यों के मध्य व्यापार को बढ़ावा दे रहा है, जिससे नई अर्थव्यवस्था मतलब नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था स्थापित हो सके। ये एक प्रकार से जो है रहा है विश्व व्यापार संगठन का उद्देश्य कि भाई ताकि देश, हर एक देश आगे बढ़ सके और एक प्रकार से एक व्यापार को लेकर के एक नियम बनाया जा सके, एक सुनिश्चित किया जा सके कि भाई व्यापार इन लक्ष्यों या उन इन उद्देश्यों की या इन मापदंडों के आधार पर ही किया जा सकता है, ठीक है। उनतीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है, भारत भूटान संबंध क्या है? भारत चीन के मध्य हिमालय पर्वत की गोद में स्थित एक छोटा सा देश है जिसका नाम भूटान है। तीन तरफ से भारत से घिरा हुआ है और एक तरफ से भारत का यह संरक्षित राज्य है, ठीक है। एक एक प्रकार से भारत का संरक्षित राज्य मान सकते हैं। भारत ही इसका सुरक्षा भार देखता है, जिसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी भारत को ही दी गई है। भूटान भारत का सबसे नज़दीकी नज़दीक का पड़ोसी और मित्र राज्य है। सभी अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उसने भारत का ही साथ दिया है। भूटान ने भारत के सहयोग से ही वहाँ की सभी योजनाएँ परियोजनाएँ चल रही हैं। भूटान में पहले राजतंत्रात्मक व्यवस्था थी, अब उसका लोकतंत्रीकरण कर दिया गया है, ठीक है।
वहाँ बनी सभी सरकारों का रुख भारत की तरफ ही रहा है। उसके सहयोग में वृद्धि होने का एक कारण यह भी है कि भूटान की चीन से दूरी बनी रहे। भूटान अगर चीन से नज़दीक जाएगा तो इससे भारत का खतरा बढ़ेगा, इसलिए ज़रूरी है कि भूटान के पक्ष में भारत रहे और भारत एक प्रकार से भूटान, नेपाल या जितने भी पड़ोसी देश हैं उन पड़ोसी देशों को एक प्रकार से अच्छे तरीके से मदद करे भारत। और इस दौरान भारत करता भी है, भारत हर एक पड़ोसी देश की मदद करता है। अगर पाकिस्तान कहे तो पाकिस्तान की मदद भी भारत लोग करेंगे, भारत के देश करेगा, चूँकि भारत के देश बड़े दयालु, मतलब भारतीय लोग बड़े दयालु होते हैं और भारत हमेशा से एक प्रकार से हर एक देश पड़ो-, पड़ोसी देशों की मदद करता रहा है, ठीक है। भले ही पड़ोसी देशों ने एक प्रकार से वक्त आने पर एक प्रकार से धोखा दे दिया हो, लेकिन फिर भी भारत ने हमेशा अपने पड़ोसियों की मदद करी है, ठीक है। वही हाल है ना कि जो एक प्रकार से महिमा समुद्र की घटी जो रावण बसा पड़ोस, अगर पड़ोसी अच्छा नहीं मिलता है तो पूरा का पूरा जान लीजिए बर्बाद है सिस्टम में पूरा, ठीक है। जैसे रावण जब लंका किनारे, मतलब लंका रावण बसा था समुद्र किनारे, समुद्र की महिमा घट गई रावण के बसने से, ठीक है। तीस नंबर प्रश्न आ चुका है उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, जिसको नाटो के नाम से जानते हैं। नाटो क्या है बेसिकली, जिसको क्या बोलते हैं, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, North Atlantic Treaty Organisation. NATO पश्चिमी देशों का एक सैनिक संगठन है जिसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। उस समय इस संधि पर 12 राज्यों ने हस्ताक्षर किए थे। कितने? 12 राज्यों ने इस पर हस्ताक्षर किए थे। किस पर भैया? नाटो पर, ठीक है। और जो बाद में इसकी संख्या बढ़ करके आज 28 हो गई है। इस संधि का एक संविधान है जिसकी धारा 5 में यह कहा गया है कि किसी भी सदस्य राज्य पर यदि कोई भी देश आक्रमण करता है, यानी जो भी देश नाटो का देश है, नाटो का सदस्य है, अगर उस पर कोई बाहरी देश आक्रमण करता है तो सभी राज सदस्य राज्य, यानी जो भी नाटो के सदस्य हैं, वो सब मिलकर के एक प्रकार से आक्रमण करेंगे किस पर, जिसने आक्रमण किया। यानी कि अगर नाटो के किसी भी देश पर आपने आक्रमण किया, किसी दूसरे देश ने, यानी मान लेते हैं नाटो के देश में कोई भी शामिल है, नाटो में एक प्रकार से मान लेते हैं नाटो में कोई भी देश शामिल है, एक मान लेते हैं नाटो में कोई ए देश शामिल है, जैसे यूक्रेन शामिल था, यूक्रेन नाटो का सदस्य था। अब जब रूस ने आक्रमण किया तो अमेरिका भी कहीं ना कहीं दबे पाँव से मदद कर रहा था यूक्रेन वगैरह का, ठीक है। क्योंकि नाटो के एक देश पर अगर आप आक्रमण कर रहे हैं तो नाटो के जितने भी देश हैं अट्ठाईस सौ देश, उन सभी पर आक्रमण माना जाएगा, ये यहाँ पर कहा गया है, ठीक है। इसके अलावा और आक्रमण समझा जाएगा और सभी राज्य मिल करके, यानी सभी देश मिल करके नाटो के आक्रमणकारी राज्य को, यानी जिसने आक्रमण किया है उसका मुकाबला करेंगे, उसे डट करके सामना करेंगे। नाटो का प्रतिद्वंदी वार्सा संधि समाप्त होने के बाद से इसका कोई औचित्य नहीं रह गया है। नाटो की जो प्रतिद्वंदी वार्सा संधि आई वो एक प्रकार जब से समाप्त हो गई तब से इसका कोई औचित्य नहीं रहा नाटो का, ठीक है। बस ये संगठन है, ज़्यादा इसमें अब रुचि नहीं रही। इकतीस नंबर क्वेश्चन से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति और राष्ट्रीय राजनीति में अंतर बताएँ। पहली बात, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का प्रतिनिधित्व राज्य करते हैं, जबकि राष्ट्रीय राजनीति में राजनीतिक दल नेतृत्व करते हैं। यानी पॉलिटिकल पार्टी जो होती हैं वो राष्ट्रीय राजनीति में एक प्रकार से नेतृत्व करती हैं और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रतिनिधित्व राज्य करते हैं, ठीक है। उसका प्रतिनिधित्व जो होते हैं देश करते हैं, किसका? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का। दूसरी बात, राष्ट्रीय राजनीति में अवैध तरीकों का प्रयोग कम होता है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ये अवैध तरीकों का एक प्रकार से या ये साधन जो होते हैं अधिक प्रयोग में लाए जाते हैं, अवैध तरीके। तीसरी बात, राष्ट्रीय राजनीति में निर्वाचन के द्वारा सत्ता में परिवर्तन किया जाता है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राज्य यानी देश का मतलब देश या कार्य युद्ध या धमकी से भी कर लेते हैं। चौथी बात, राष्ट्रीय राजनीति में कानून का पालन बाध्यकारी होता है, कानून का मानना जरूरी होता है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कानून का पालन राज्य की इच्छा पर डिपेंड करता है। देश चाहे तो कानून को मानेगा और देश चाहे तो अंतर्राष्ट्रीय कानून को नहीं मानेगा, ठीक है, उस पर बाध्य नहीं है वो मानने को। क्लियर। बत्तीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, बत्तीस नंबर क्वेश्चन आ चुका भैया, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है, किन कारणों से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को एक विज्ञान माना जाता है? पहली बात कि संक्षिप्त और संबंध ज्ञान की संभावना है, छोटा ज्ञान है, कम ज्ञान है और इसका और एक प्रकार से संबंधित है, व्यवस्थित ज्ञान है, इसलिए अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को हम एक विज्ञान मानते हैं। दूसरी बात, तथ्यों को क्रमबद्ध तरीके से प्रस्तुत किया जाता है और कोई भी देश जब तथ्यों को क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत करता है तो वो विज्ञान कहा जाता है। चूँकि विज्ञान की परिभाषा होती है सुसंगठित, सुव्यवस्थित एवं क्रमबद्ध ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। तो विज्ञान की जब परिभाषा संगठित और सुव्यवस्थित और क्रमबद्ध ज्ञान ही होती है, और चूँकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ऐसा ज्ञान उपलब्ध है, इसीलिए बेसिकली कहा जाता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को एक विज्ञान। तीसरा तर्क ये है कि वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग करता है ये, यानी वैज्ञानिक मेथड का प्रयोग करके अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन किया जाता है। इसके अलावा प्रयोगशाला की व्यवस्था, इसमें प्रैक्टिकल जो एक प्रकार से जो प्रयोगशाला है, खास करके लाइब्रेरी, इसका प्रयोग होता है इसमें, ठीक है, लैब वगैरह है। इसके अलावा निष्पक्षता के साथ हर मुद्दे पर काम करता है, भविष्यवाणी की संभव इसमें, यानी किसी भी मुद्दे पर भविष्यवाणी की जा सकती है कि भाई भविष्य में ये होगा। इसके अलावा सार्वभौमिक नियमों की व्यवस्था है, यूनिवर्सल नियम है, ठीक है। यूनिवर्सल नियम का मतलब होता है कि भाई आज जो नियम है जिन मुद्दों पर काम करता है वही आगे चल करके भी कुछ कुछ मुद्दों पर काम करेगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। तैंतीस नंबर प्रश्न है, राष्ट्र रा, राष्ट्रीय हित और विदेश नीति में संबंध बताइए। देखें, कोई भी राज्य अपने राष्ट्रीय हितों को ध्यान में रखते हुए अपनी नीतियाँ निर्धारित करता है। राज्य अपना हित सर्वोच्च मानता है, उसी के साथ विदेश नीति जुड़ी हुई है। विदेश नीति अपने राष्ट्र को हित पहुँचाने के लिए ही बनाई जाती है। अब्राहम लिंकन जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति रह चुके थे, उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय हित की अवधारणा समाज के मूलभूत मूल्यों से जुड़ी हुई है और ये मूल्य होते हैं राष्ट्र का कल्याण करना, उनके राजनीतिक विश्वासों का संरक्षण करना, राज्य के राष्ट्रीय सुरक्षा देना देश को, ये सब एक प्रकार से इसके तत्व होते हैं, मूल्य होते हैं जिनका एक जिन्हीं के आधार पर काम करती है राष्ट्रीय हित या राष्ट्र विदेश नीति बनती है राष्ट्रीय हित पर। और ये राष्ट्रीय हित के तत्व होते हैं राज्य राष्ट्र का कल्याण और राजनीतिक विश्वासों का संरक्षण और राष्ट्रीय सुरक्षा। राष्ट्रीय हित और विदेश नीति किसी भी राज्य के लिए एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, एक हेड है और दूसरा टेल है।
आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। चौंतीस नंबर क्वेश्चन आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। चौंतीस नंबर प्रश्न है, शीत युद्ध क्या है? शीत युद्ध दो महाशक्तियों के मध्य व्याप्त तनाव की एक ऐसी स्थिति है जिसमें प्रत्येक राष्ट्र अपने को शक्तिशाली और दूसरे को कमज़ोर बनाने की चेष्टा करता है। यह युद्ध हथियारों से न लड़ करके वैचारिक प्रचार प्रसार से लड़ा जाता है और वातावरण युद्ध जैसा प्रतीत होता है। यह युद्ध दो महाशक्तियों जैसे खास करके अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में लड़ा गया था। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में खास करके शीत युद्ध देखा गया। भारतीय राजनयिक के पी एस मेनन कहते हैं कि शीत युद्ध जैसा कि विश्व ने अनुभव किया है, दो विचारधाराओं का युद्ध है, दो पद्धतियों का युद्ध है, दो गुटों का युद्ध है, दो राज्यों का। जब वह अपनी पराकाष्ठा पर, पर, पर था तो दो व्यक्तियों के मध्य उग्र संघर्ष था, दो विचारधाराएं थीं, पूंजीवाद मतलब कि एक मिनट, दो व्यक्तियों के मध्य जो एक प्रकार से दो व्यक्तियों के मध्य उग्र संघर्ष था, दो विचारधाराएं थीं क्या, पूंजीवाद और समाज साम्यवाद के बीच में युद्ध था। दो पद्धतियों में क्या थी, संसदीय लोकतंत्र और जनवादी जनतंत्र के बीच में एक प्रकार से युद्ध था। दो गुटों में खास करके नाटो और वार्सा पैक्ट में ये एक प्रकार से युद्ध था, नाटो और वार्सा के बीच में युद्ध था। इसके अलावा दो राज्य थे, अमेरिका और सोवियत संघ। तो कुल मिलाकर के ये था। दो व्यक्ति कौन से थे, एक थी स्टालिन और दूसरे थे जॉन फास्टर डसेल। तो इन दो व्यक्तियों के बीच में युद्ध था। तो इस तरीके से एक प्रकार से ये शीत युद्ध था। शीत शीत युद्ध बेसिकली एक प्रकार से किसी भी हथियार से नहीं लड़ा गया है, ये वैचारिक द्वंद्व था, वैचारिक युद्ध था जो दो देशों के बीच में, दो राष्ट्रों के बीच में, दो शक्तियों के बीच में, दो विचारधाराओं के बीच में, ठीक है, दो संगठनों के बीच में युद्ध था। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ये किसने कहा, के पी एस मेनन ने कहा, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, पैंतीस नंबर प्रश्न है भैया, पैंतीस नंबर क्वेश्चन आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। दक्षिण दक्षिण सहयोग क्या है? दक्षिणी गोलार्ध में विकासशील देश स्थित हैं। इन विकासशील देशों के आपसी संबंधों को दक्षिण दक्षिण सहयोग के नाम से जाना जाता है। एशिया, अफ्रीका और दक्षिणी अफ्रीका महाद्वीप में विकासशील देश स्थित हैं। विकासशील देशों को जब विकसित देशों से विभिन्न प्रकार का सहयोग नहीं मिलता है, तब इन देशों ने आपस में मिलकर के एक मंच पर आने का तैयार किया, समझौता किया और इन विकासशील देशों के आपसी संबंध सभी आवश्यकताओं की पूर्ति करने में सक्षम हैं। विकासशील देशों के दक्षिण दक्षिण सहयोग ने आगे बढ़ने के लिए पर्याप्त संसाधन उपलब्ध करवाए हुए हैं। कुल मिलाकर के दक्षिण दक्षिण सहयोग जो है ये एक प्रकार से विकासशील जो देश हैं जिनका विकास अभी नहीं हुआ है, ठीक है, वो अपने विकास के लिए आपस में सहयोग करके अपना विकास करने के लिए एक प्रकार से प्रयासरत हैं और कर भी रहे हैं। तो वही दक्षिण दक्षिण सहयोग है जिसमें बेसिकली खास करके जो एशिया के देश हैं, अफ्रीका के और दक्षिणी अमेरिका के जो देश हैं वो सब एक प्रकार से इसमें शामिल हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है भैया आपका क्वाड। क्वाड क्या है? तो क्वाड जो है भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच अनौपचारिक रणनीतिक वार्ता का एक मंच है, जिसमें मुक्त, खुले और समृद्ध भारत प्रशांत क्षेत्र सुनिश्चित करने तथा उसके समर्थन के लिए इन देशों को एक साथ लाना है। वर्ष 2007 में जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे के द्वारा क्वाड समूह की अवधारणा औपचारिक रूप से सबसे पहले प्रस्तुत की गई, परंतु चीन के दबाव के कारण से ऑस्ट्रेलिया पीछे इससे हट गया और यह आगे चल नहीं बढ़ पाया। तो एक प्रकार से ये था क्वाड। नवंबर 2017 में हिंद प्रशांत क्षेत्र को किसी बाहरी शक्ति के प्रभाव से मुक्त रखने के लिए नई रणनीति बनाने के लिए इसका आयोजन किया गया। सदस्य देशों के बीच यह वार्ता का एक महत्वपूर्ण मंच है और यह समुद्री सुरक्षा को प्रोत्साहित करता है। यह एक प्रकार से भैया क्वाड जो कि समुद्री सुरक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए बेसिकली बनाया गया, ये बात आप ध्यान रखेंगे। क्लियर? ये बात आप ध्यान रखेंगे। एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा ताकि टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और ऐसी वीडियो मैं देता रहूँ। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। चलें, <coughs> सैंतीस नंबर क्वेश्चन आ चुका है भैया, सैंतीस नंबर क्वेश्चन आ चुका है। बिम्स्टेक क्या है? बिम्स्टेक जो है एक क्षेत्रीय बहुपक्षीय संगठन है। बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती और सीमावर्ती क्षेत्रों में स्थित इसके सदस्य देश हैं। यह क्षेत्रीय एकता का प्रतीक है और इसके सात सदस्य देश में से पाँच दक्षिण एशिया के देश हैं, जिसमें नेपाल, भूटान, बंगाल, बांग्लादेश, सॉरी नेपाल, भूटान, भारत और बांग्लादेश, श्रीलंका ये शामिल हैं और दो सदस्य जो हैं इसके म्यांमार और थाईलैंड हैं। दक्षिण पूर्वी एशिया से हैं ये दोनों देश, यानी थाईलैंड और म्यांमार। बिम्स्टेक न सिर्फ दक्षिण और दक्षिणी पूर्वी एशिया के देशों के बीच में संपर्क बनाता है, बल्कि हिमालय और बंगाल की खाड़ी की परिस्थितियों को भी जोड़ने का काम करता है। इस संगठन का मुख्य उद्देश्य है तीव्र आर्थिक विकास के लिए वातावरण तैयार करना, सामाजिक प्रगति में तेजी लाना, क्षेत्र में सामान्य हित के मामलों पर सहयोग को बढ़ावा देना, ये बिम्स्टेक का काम है। एक बात और ध्यान रखेंगे, अगर आप अभी तक को करिकुलर मास्टर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ को करिकुलर मास्टर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही बेहतर जानकारी यहाँ पर दी जाएगी, तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि इसके अलावा आप आगे चल करके क्या करेंगे ये भी जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी, ठीक है। यानी बी एड, बी टी सी वगैरह जो भी आप करना चाहें, तो इसके अलावा और भी चीज़ें आप जो करना चाहते हैं, जैसे आपके करियर में एम ए किस सब्जेक्ट से करें, एम ए में क्या, एम ए करने के क्या फ़ायदे होते हैं, ऐसे तमाम प्रकार के प्रश्न तो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अड़तीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है ब्रिक्स क्या है? ब्रिक्स जो है देशों का संगठन है, ब्रिक्स, ठीक है, B R I C S, BRICS. पहले ब्रिक ही था, बाद में साउथ अफ्रीका शामिल हो तो ब्रिक्स हो गया। ब्रिक्स जो है दुनिया की पांच अग्रणी उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का समूह है, जिसमें ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिणी अफ्रीका शामिल है। ये पांच समूह जो हैं, मतलब ये समूह वैश्विक आबादी के लगभग इकतालीस परसेंट, घरेलू उत्पादन के लगभग चौबीस परसेंट और व्यापार के सोलह परसेंट हिस्से पर काबिज हैं। इसे पांच देशों का प्लेटफॉर्म कहा जाता है। ब्रिक्स देशों के नेताओं और मंत्री समूहों का सम्मेलन जो होता है, सम्मेलन प्रतिवर्ष होता है। इसकी अध्यक्षता प्रतिवर्ष जो है ब्रिक्स यानी कि या रिबिक्स बोलो या ब्रिक्स बोलो, चूँकि आर मतलब रूस, बी मतलब भारत जो है एक प्रकार से भारत, आई माने एक प्रकार से सॉरी आर माने रूस, बी मतलब ब्राज़ील, आई माने आपका इंडिया, सी माने चाइना और एस माने साउथ अफ्रीका। ये होता है ब्रिक्स। क्रमानुसार की जाती है, यानी इसकी एक प्रकार से अध्यक्षता कौन करता है? सबसे पहले रूस करेगा, फिर उसके बाद में ब्रिक्स करे मतलब कि जो है ब्राज़ील करेगा, फिर इंडिया करेगा, फिर चाइना करेगा, फिर साउथ अफ्रीका करेगा। ठीक है, ये अपने अपने देश के सर्वोच्च नेता होते हैं यहाँ के। इसकी कल्पना जो है कब करी गई थी? इसकी कल्पना 2001 में हुई थी। वर्ष 2006 में विदेश मंत्रियों का सम्मेलन हुआ और 2009 में ब्रिक्स संगठन अस्तित्व में आ जाता है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। उनतालीस नंबर क्वेश्चन आ चुका है, ई यू क्या है? ई यू मतलब यूरोपीय संघ या यूरोपीय यूनियन। यूरोपीय यूनियन यूरोपीय राज्यों का एक संगठन है जिसको यूरोपीय साझा बाजार के नाम से भी जाना जाता है। इसकी स्थापना जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी, जिसमें छः राष्ट्र थे, खास करके France, Belgium, Netherland, Luxembourg, Germany, Italy, ये सब एक प्रकार से बेसिकली ये ई यू के सदस्य थे। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, इसमें एक प्रकार से इटली शामिल हुआ, जर्मनी मतलब इटली जर्मनी सभी शामिल ही थे। धीरे धीरे सदस्य देशों की संख्या बढ़ करके आज वर्तमान में अट्ठाईस हो गई है। ये थे यू मतलब कि ई यू यानी कि यूरोपीय यूनियन या यूरोपीय संघ। अच्छा, इसके इसका सबसे विशेषता ये है कि इसका जो ये सभी देश जो शामिल है इसमें इसमें एक ही सिक्का चलता, मतलब एक ही जो है पैसा चलता है, वो है यूरो। यानी यहाँ का एक प्रकार से जो राष्ट्रीय मुद्रा इन सभी देशों की वो यूरो है। अट्ठाईस के अट्ठाईस देशों में यूरो ही चलता है। यूरोपीय यूनियन ने साझा बाजार के तहत सदस्य देशों में एक ही मुद्रा संचालित करने का निर्णय लिया। एक जनवरी दो उन्नीस सौ निन्यानवे से यूरो जो है की शुरुआत या मतलब कि एक का एक औपचारिक कदम था। यूरोपीय संघ के बारह देशों ने यूरो में लेन देन शुरू कर दिया। एक जनवरी 2008 से यूरोप की एक संयुक्त मुद्रा यूरो का प्रचलन हुआ, पंद्रह देशों में प्रारंभ हो गया। बाद में ब्रिटेन ने अपने को इससे अलग कर लिया। इस तरीके से ये था यूरोपीय यूनियन। ठीक है, चालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न आ चुका है चालीस नंबर, इब्सा क्या है? इब्सा की बात की तो जी थ्री के नाम से भी इसको जानते हैं इब्सा को। भारत, ब्राजील और दक्षिणी अफ्रीका ने मिलकर के त्रिपक्षीय संगठन अर्थात इब्सा का गठन किया। ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका परमाणु सामग्री आपूर्तिकर्ता समूह के सदस्य हैं तथा उन्होंने भारत के आसैन्य मतलब आसैन्य परमाणु कार्यक्रम के प्रति समर्थन व्यक्त किया है। तीन महाद्वीपों खास करके एशिया से भारत है, दक्षिण अफ्रीका जो दक्षिण अमेरिका से ब्राज़ील शामिल है और अफ्रीका महाद्वीप से दक्षिण अफ्रीका शामिल है। ये तीन महाशक्तियाँ या तीन प्रमुख अर्थव्यवस्थाएं एक प्रकार से मिली हुई हैं और इनके तीनों प्रतिनिधियों का एक प्रकार मतलब तीनों के प्रतिनिधि इप्सा में शामिल होते हैं। इन देशों के विदेशी मंत्रियों का सम्मेलन और शासनाध्यक्ष का भी सम्मेलन होता रहता है, जिसमें विकासशील देशों के साथ संबंध बढ़ाने की चर्चा होती रहती है। खास करके इब्सा की अगर बात की तो इसमें इंडिया, आई मतलब इंडिया, बी माने ब्राज़ील, यस और यस ए मतलब साउथ अफ्रीका, ठीक है। इब्सा में विश्व की तीन बड़ी अर्थव्यवस्थाएं शामिल हैं और इब्सा नाम से आई से इंडिया, बी से ब्राज़ील और एस ए से साउथ अफ्रीका, ये शामिल है। तो कभी भूल जाइए कि भाई इप्सा का मतलब क्या हो जाएगा, तो आई बी एस ए, यही इप्सा इसके लिए कहते हैं। इसलिए ब्रिक्स, ब्रिक्स में आप ब्रिक्स से ध्यान रखेंगे, बी माने ब्राज़ील, आर माने रूस, ठीक है, आई माने इंडिया और सी माने चाइना और जो है यस माने साउथ अफ्रीका। ऐसे इप्सा को भूल जाए तो इसमें आप भी ध्यान रखेंगे इप्सा के बारे में कौन से देश शामिल हैं। तो इस तरीके से आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्नों को समझा। अगर paper-2 की वीडियोस आपको देखनी है तो राजनीति विज्ञान के paper-2 की या वीडियो पड़ी हुई है इंडियन पॉलिटिकल थॉट की, आप देख लें, आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही बेहतर है। तो इस तरीके से आप पेपर 1 और paper-2 की वीडियोज़ मैंने बना दी है। mahasangram revision class, model paper, ये सब ऑलरेडी अवेलेबल है, सब आप देख लीजिएगा। प्ले लिस्ट में सारी वीडियोज़ मिलेंगी, ऑब्जेक्टिव की भी और लिखित की भी। तो इस तरीके से मैंने आपका कंप्लीट करवा दिया। तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को अगर सब्सक्राइब है चैनल मतलब कि चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें, ठीक है। चलिए फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ओके, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा, सभी दोस्त शेयर कर दीजिएगा वीडियो को।